हेलो फ्रेंड्स, मैं नितिन और स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल इन्फोटेक ऑफिशियल में। Paytm एप्लीकेशन का इस्तेमाल या फिर Paytm का इस्तेमाल हम सभी करते हैं। Paytm एप्लीकेशन में सबसे पहले आपको अपना एक अकाउंट क्रिएट करना होता है, उसके बाद वहां पे आप अपने वॉलेट को एक्टिवेट करते हैं और आप अपने वॉलेट का पूरी तरीके से इस्तेमाल कर पाएँ, Paytm की सभी सर्विसेज का लाभ ले पाए, तो उसके लिए आपको KYC कंप्लीट करना बहुत ही ज़रूरी होता है। जब आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे कि Paytm kyc kaise kare तो आपको इस संबंध में काफ़ी सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी, जिसमें आपको बताया गया है कि आप घर बैठे ही बड़ी आसानी से Paytm kyc को कंप्लीट कर सकते हैं। Paytm kyc अपने घर बैठे ही कर सकते हैं, आपको कहीं पे भी जाने की जरूरत नहीं है। तो इस बात में कितनी सच्चाई है यही मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। क्या वाकई आप घर बैठे ही अपने Paytm की KYC कंप्लीट कर सकते हैं या फिर इसके लिए आपको Paytm kyc point पे ही जाना पड़ता है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को ऑल पर दबा के सेट कर लीजिए ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। आप सभी को पता ही है कि जब हम Paytm अकाउंट बनाते हैं तो आपको सबसे पहले एक आईडी प्रूफ देना होता है। आईडी प्रूफ देने के बाद वहां पे आपका वॉलेट एक्टिवेट हो जाता है। आपको वहां पे आईडी प्रूफ की लिस्ट मिल जाती है, उसमें से एक आईडी प्रूफ सिलेक्ट करके आप अपने वॉलेट को एक्टिवेट कर सकते हैं। Paytm की सभी सर्विसेज को पूरी तरीके से इस्तेमाल करने के लिए आपको Paytm kyc कंप्लीट करना पड़ता है। अब आपको यूट्यूब पे काफ़ी सारी वीडियोज़ में बताया गया है कि आप घर बैठे ही Paytm kyc कंप्लीट कर सकते हैं। जब आप उस वीडियो को वॉच करेंगे तो आपको पूरी वीडियो में कहीं पे भी इस संबंध में जानकारी नहीं दी जाती है, आपको सिर्फ वॉलेट एक्टिवेट करके दिखा दिया जाता है और KYC करके किसी भी वीडियो में नहीं दिखाया जाता है। आपको पूरी तरीके से गलत इन्फॉर्मेशन वहां पे प्रोवाइड करवाई जाती है, क्योंकि आरबीआई की तरफ से Paytm की KYC इस समय बंद रखी गई है। आप इस समय घर बैठे अपने Paytm की KYC नहीं कर पाएंगे। अगर आप अपने Paytm की KYC कंप्लीट करना चाहते हैं तो आपके एरिया में जो भी Paytm आउटलेट है, यानी कि जो Paytm kyc पॉइंट है, वहां पे जाके ही आपको अपनी Paytm की KYC को कंप्लीट करवाना पड़ता है। अगर आप अपने Paytm वॉलेट को एक्टिवेट करना चाहते हैं तो आप एक आईडी प्रूफ देके अपने Paytm वॉलेट को एक्टिवेट तो कर सकते हैं, लेकिन आपको KYC कंप्लीट करने के लिए आपके एरिया में जो भी KYC पॉइंट बना हुआ है वहां पे जाके ही आपको KYC कंप्लीट करवानी पड़ती है। तो अगर अभी तक आपने अपनी Paytm की KYC को कंप्लीट नहीं किया है और आप अपनी Paytm की KYC को कंप्लीट करना चाहते हैं तो Paytm एप्लीकेशन को ओपन कीजिए, वहां पे आपके एरिया में जो भी near by Paytm KYC point होंगे उनको सर्च कीजिए और उनमें से किसी एक आउटलेट पे जाके आप अपने Paytm की KYC को कंप्लीट करवा सकते हैं। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो से संबंधित कोई भी आपका सवाल है तो comment सेक्शन में जाके जरूर लिखिएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में एक नए टॉपिक और एक नई जानकारी के साथ।